तो बच्चों, इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे अबाउट नेचुरल रिसोर्सेज, प्राकृतिक संपद। तो प्राकृतिक संपद क्या होता है, नेचुरल रिसोर्सेज क्या होते हैं, कि इसको जानने से पहले हमें जानना होगा कि रिसोर्सेज क्या होते हैं। तो अगर रिसोर्सेज आपसे कोई पूछे कि रिसोर्सेज क्या होते हैं तो उसका एक इजी डेफिनेशन है। अगर इंग्लिश में हम देखें तो it will be elements of biophysical environment which can be used to satisfy human needs और mankind is termed as resources. तो रिसोर्सेज क्या होता है? बेसिकली रिसोर्सेज होता है वो जिससे ह्यूमन बींग्स को फ़ायदा पहुँचे। ऐसा कोई भी चीज़ जिसको, जिससे ह्यूमन बींग्स को फ़ायदा पहुँचे उसको हम लोग क्या कंसिडर करते हैं, उसको हम लोग रिसोर्सेज बोलते हैं। तो वो जो बायोफिजिकल इन्वायरमेंट में जो चीज़ प्रेजेंट है, जैसे कि हमारे पास we can say air present है, हमारे पास पानी प्रेजेंट है, हमारे पास हमारा जो गर्मी आता लगता है तो हम एसी या कूलर या फिर फ़ैन यूज़ करते हैं, वो प्रेजेंट है हमारे पास। हमारे पास मोबाइल है, हम मोबाइल से बहुत सारा चीज़ पढ़ पा रहे हैं, सीख पा रहे हैं। हमारे पास यूट्यूब है, यूट्यूब से भी हम पढ़ पा रहे हैं, सीख पा रहे हैं। सो it means what, ये सारा कुछ जो है ये सारा हमारे लिए क्या है, रिसोर्सेस है। आप लोग मेरे पास है, मैं आपको पढ़ा पा रहा हूँ, आप लोग रिसोर्सेस हो मेरे लिए, मैं हूँ आपके पास, आप मेरे से पढ़ पा रहे हो, हम हैं आपके, हम, मैं आपके लिए रिसोर्सेस हूँ। तो इस तरीके से कोई भी चीज़ जिससे ह्यूमन काइंड या फिर we can say human beings को फ़ायदा पहुँचे उसको हम लोग रिसोर्सेस नाम देते हैं। उसके बाद ये रिसोर्सेज जो है, ये रिसोर्सेज मेनली दो प्रकार का होता है। अगर हम क्लासीफाई करें ब्रॉडली बहुत ज़्यादा है, बट हम यहाँ पे क्लासीफाई अगर करते हैं तो दो टाइप्स में क्लासीफाई कर सकते हैं। एक है नेचुरल रिसोर्सेज, प्राकृतिक संपद, और एक है आर्टिफिशियल या मैन मेड रिसोर्सेज जिसको हम लोग खुद से बनाते हैं। तो नेचुरल रिसोर्सेज क्या क्या है? ऐसा कोई भी रिसोर्स, ऐसा कोई भी संपद जो हमारे नेचर में अवेलेबल है, जैसे कि एयर है, वाटर है, सोइल है, is not it. तो ये सारा कुछ क्या है, जस्ट इमेजिन विदाउट ऑक्सीजन या फिर without air will it be possible to survive? या फिर ह्यूमन ह्यूमन बींग्स या फिर प्लांट्स या फिर एनी ऑर्गेनिजम्स, उन लोगों का एग्जिस्टेंस बिना एयर का पॉसिबल है क्या? तो बिना एयर का एग्जिस्टेंस पॉसिबल नहीं है, is not it. It means what कि अनटिल एंड अनलेस ये रिसोर्सेस अवेलेबल ना हो तो हमारा ह्यूमन ह्यूमन बींग्स का लाइफ एग्जिस्टेंस नहीं करेगा। सो, ये सारा प्राकृतिक संपदा, फॉर एग्जांपल पानी, मान के चलो पानी अगर अवेलेबल ना हो, so will we will we be able to survive? We won't be able to survive. Like for example आप नोटिस करेंगे कि बहुत सारा एक्सेप्ट अर्थ, दूसरा बहुत सारा प्लैनेट्स है, तो वहाँ पे लाइफ है क्या? वहाँ पे तो लाइफ नहीं है, नॉन लाइफ तो नहीं है ना। सो it means what, जहाँ पे हमारे अर्थ में हमारे पास adequate amount of natural resources है, that natural resources जिससे क्या हो रहा है, हमें फ़ायदा पहुँच रहा है। और वो रिसोर्सेज ऐसा नहीं है कि बस एयर, वाटर, सोइल ये सब है, लाइक पेट्रोलियम, पेट्रोलियम है, कोयला है, सो उससे भी तो हमें फ़ायदा हो रहा है ना। अनटिल पेट्रोल है तो हम आराम से ट्रैवल कर पा रहे हैं अपने मोटर बाइक में या फिर कार्स में। अगर पेट्रोल ही नहीं होता तो बैलगाड़ी चलता, is not it. So that that बैलगाड़ी अगर हम बना रहे हैं तो that also is can be considered as a resource.
सो, आप अगर रिसोर्स से अगर डेफिनेशन देखें या रिसोर्स का मतलब समझें तो रिसोर्स ये बहुत ब्रॉड वर्ड है। इससे क्या होता है, मतलब इसमें अगर आप एनालाइज करें तो elements of biophysical environment which can be used to satisfy human needs, मतलब ऐसा कोई भी चीज़ जिससे ह्यूमन नीड्स को फ़ायदा पहुँच रहा है, हमारे हमारे लिए वो फ़ायदा कर रहा है, वो सारा कुछ क्या होता है, रिसोर्सेस होता है। तो हमारा टॉपिक यहाँ पे है नेचुरल रिसोर्सेज। तो नेचुरल रिसोर्सेज जो है, प्राकृतिक संपत्ति क्या है, वैसा कुछ भी नाना प्रकार का चीज़ है जो कि जिससे क्या हो रहा है, ह्यूमंस को फ़ायदा पहुँच रहा है। लाइक फॉर एग्जांपल एयर है, वाटर है, सोइल है, कोयला है, पेट्रोलियम है, उसके बाद मान के चलो फॉरेस्ट्स है, is not it. सो ये सारा कुछ क्या है जिससे हमें फ़ायदा पहुँच रहा है। जानवर है, लाइक फॉर एग्जांपल आप सोचो अगर आज जानवर का एग्जिस्टेंस नहीं होता या फिर प्लांट्स का एग्जिस्टेंस नहीं होता, सो ह्यूमन बीइंग सर्वाइव कर पाता क्या? वो तो नहीं कर पाता। बिकॉज अगर आप एनालाइज करें, जब फूड चेन को आप देखेंगे तो सबसे नीचे होता है plants, they are producers, they they are producers means वो लोग सालोक संश्लेषण करके अपना खाना खुद बनाते हैं। एंड डायरेक्टली और indirectly all the living organisms they are dependent upon plants. तो आप सोचिए उस फूड चेन से अगर हम प्लांट्स को निकाल दें या फिर प्लांट्स अगर वहाँ पे नहीं रहे तो वो सर्वाइवल ऑफ ह्यूमन बींग्स या फिर survival of this earth will be possible? It won't be possible, is not it. So directly और indirectly all the resources are related with each other, एक दूसरे के साथ रिलेटेड है। तो इस टॉपिक में हम लोग यही सब पढ़ेंगे, द ब्रीथ ऑफ लाइफ, हम लोग जो वायु एयर बोलते हैं, is not it. So until and unless ये एयर अगर अवेलेबल ना हो तो हमारा लाइफ का एग्जिस्टेंस नहीं होगा ना। बिकॉज देखो आप कैसे इंटरलिंक्ड है हम और दूसरे ऑर्गेनिजम्स, या फिर से अर्थ में एक दूसरा ऑर्गेनिजम्स एक दूसरे के साथ कैसे इंटरलिंक्ड है उसके बारे में अगर देखें हम, तो आप सोचो आज हम जो एयर कंज्यूम कर रहे हैं, हम जो रेस्पिरेशन, जो हम लोग सांस ले रहे हैं, उस दौरान एयर में से हम लोग कौन सा गैस लेते हैं, हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं। We take oxygen, we release carbon dioxide. तो that carbon dioxide is used by the plants, वो प्लांट्स यूज़ करते हैं, इज नॉट इट। और प्लांट्स उसे क्या करते हैं, सालोक संश्लेषण, फोटोसिंथेसिस करते हैं। So it means they are using the carbon dioxide along with the sunlight and they they can prepare their own food. वो लोग अपना खाना बनाते हैं और उसका बाय प्रोडक्ट क्या होता है, वो खाना वो लोग इस्तेमाल करते हैं, उसका बाय प्रोडक्ट होता है कि वो ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। And that oxygen again we are we are taking, you just think. So it means what, अगर प्लांट्स ना हो तो ऑक्सीजन अवेलेबल होगा क्या? Oxygen won't be available and then ultimately क्या होगा, ह्यूमन बींग्स का एग्जिस्टेंस खत्म हो जाएगा। अंडरस्टूड ना? So this is how we can say uh, air and we can say all the natural resources are important. We just talk about air, लेकिन इसी तरीके से all the natural resources are directly or indirectly important to the mankind.